दोस्तों TGT pgt के संदर्भ में लेटेस्ट न्यूज़ क्या है जानते हैं इस वीडियो में, आप लोग प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, काफ़ी लंबे समय से TGT pgt की प्रक्रिया चल रही है और पहले तो सत्ताईस हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग उठी थी और ऐसा लग रहा था सत्ताईस हज़ार शिक्षक भर्ती आएगी, लेकिन बीच में आप लोगों ने देखा कि बाद में जो अधियाचन पहुंचा उसके अनुसार बहुत कम पद दिखाए गए थे और भर्ती का notification आने ही वाला था कि चयन बोर्ड के जो सदस्य हैं उनका कार्यकाल ही समाप्त हो गया। वैसे तो 10 सदस्य होते हैं लेकिन 5 ही थे और पांचों का जो कार्यकाल है वो 8 अप्रैल को ही समाप्त हो चुका है। तो अब युवा मंच ने सरकार से मांग किया है कि सत्ताईस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती निकाली जाए और चयन बोर्ड के जो सदस्य हैं उनकी जल्दी से जल्दी नियुक्ति की जाए, जिससे कि इसका notification जल्दी आ सके और प्रक्रिया आगे बढ़ सके। तो पूरी न्यूज़ क्या है आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। TGT pgt के सत्ताईस हज़ार पदों पर भर्ती विज्ञापन के लिए उठी आवाज़। युवा मंच ने मुख्यमंत्री को पत्र पत्र लिखकर तत्काल चयन बोर्ड सदस्यों की नियुक्ति की उठाई मांग। सूबे के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में TGT pgt के सत्ताईस हजार पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी करने की मांग को लेकर प्रतियोगी छात्रों ने आवाज उठाई है। विधानसभा चुनाव की अधिसूचना समाप्त होने के बाद एक बार फिर से प्रतियोगी छात्र इसके लिए लामबद्ध हुए हैं। युवा मंच ने मुख्यमंत्री को लेकर पत्र लिखकर मांग की है कि चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति कर तत्काल भर्ती विज्ञापन निकाला जाए। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री की ओर से सूबे में TGT pgt के सत्ताईस हजार पदों पर भर्ती करने के लिए निर्देश जारी किए गए थे, लेकिन चुनाव के चलते भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई। ऐसे में सरकार फिर से इन रिक्त पदों पर भर्ती के लिए जल्द से जल्द प्रक्रिया शुरू करे। अनिल का कहना है कि चयन बोर्ड ने रिक्त पदों पर ब्यौरा प्राप्त होने के बाद भी फिर से अधियाचन मांगा, जिसके चलते अनावश्यक रूप से विज्ञापन जारी करने के विलंब हो रहा है। साथ ही महज पाँच हजार पदों पर ही अधियाचन प्राप्त होने की बात की जा रही है, जबकि तदर्थ शिक्षकों से भी सूबे में हजारों पद रिक्त हुए हैं। ऐसे में सत्ताईस हजार से कम पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी करने पर प्रतियोगी छात्र चुप नहीं बैठेंगे। तो दोस्तों, ये रही आज की अपडेट। ऐसी अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.